Welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि shading कैसे करते हैं। shading के बारे में कुछ टिप्स जानेंगे, क्योंकि मेरे पास कुछ कमेंट्स आए थे कि से boardexams नज़दीक आ गए हैं तो कुछ ऐसे टिप्स बता दिया जाए जिससे हमारे boardexams में shading वाला जो पार्ट होता है वो बहुत अच्छे से कवर अप हो जाए। तो चलिए हम उस कमेंट्स की आ, मतलब मान रखते हुए आज फटाक से उस उस पर काम करने जा रहे हैं, मतलब वीडियो बनाने जा रहे हैं और बताने जा रहे हैं कि shading कैसे करनी है और कैसे आप shading एग्जाम में करोगे कि आपका shading अच्छा हो जाए। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं।
आप लोगों ने shading का वीडियो देख लिया होगा, देखो कितना सारा बनाया, alekhan का भी जाहिर सी बात है देख लिया होगा, लेकिन अब हमें इसमें देखना क्या है कि shading कैसे करते हैं। पहले आप लोगों को पता होगा ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है, पेंसिल जाहिर सी बात है, एक इरेजर और एक स्केल। तो और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आप लोग बिल्कुल मत ले जाना भूलना, वो है कॉटन। कॉटन भैया अगर आप लोग पास नहीं है तो नहीं कर पाओगे। चलो अब हम लोग सीख लेते हैं कि करते कैसे हैं shading उसको, मतलब कॉटन का कैसे यूज करते हैं हम देख लेते हैं। नॉर्मली पता होगा लेकिन देख लेते हैं फिर से। मान लो हम लोग यहाँ पे एक नॉर्मली, सॉरी मैं उल्टा आम बनाती हूँ तो बन जाता है किसी भी तरह। चलो देख लो, एक मैंने ऐसे किसी भी तरह एक रैंडम आम बना ली, ठीक। चलो अब यहाँ से पेंसिल लिए, पेंसिल को थोड़ा सा शार्प ही रख लेना या जो भी हो जैसे भी हो सभी सही है। ऐसे ऐसे देखो हम लोगों ने ऐसे डार्क कर लेना और ये ध्यान रखना है ना, देखो यहाँ टू भी है ना, ढेर सारी पेंसिल्स आती हैं, सिक्स बी आता है, सिक्स बी और फोर बी भी आता है, टू बी भी आता है। तो अभी फिलहाल मेरे पास टू बी है और टेन बी भी आता है। टेन बी से आप लोग आउटलाइनिंग अच्छे से कर सकते हो। चलो अब देखते हैं, इसको ऐसे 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 कर देना है पेंसिल रख के एकदम, ठीक, थोड़ा सा ऐसे, ठीक। चलो चलो ऐसे कर दिया। अब ये लेना है थोड़ा सा कॉटन और इस पर ऐसे ऐसे रब कर देना है आपको। ये देखो ऐसे किए ना, ये बस आप लोग देख सकते हो कि एकदम प्रॉपर में गया। अगर मैं ऐसे पूरा पूरा अगर मैं ऐसे ऐसे करती ना तो बहुत ज्यादा प्रॉपर में बहुत ज्यादा अच्छा दिखता। अगर इवन हो गया ना ये पूरा, देखो आप अगर हाथ से करना तो हाथ गंदे हो जाएंगे, फिर कहीं रखोगे तो लग जाएगा, जैसे ऐसे किया हाथ। बाई चांस बाई अगर मैंने ऐसे किया, देखो यहाँ गंदे हो जाएंगे थोड़े से, आपको नहीं दिख रहा होगा लेकिन ये हो जाता है। तो इस पूरा इवन करने के लिए और स्प्रेड करने के लिए यानी फैलाने के लिए हम लोग को ये कॉटन का यूज करते हैं। आप कागज का भी यूज कर सकते हो नॉर्मली, लेकिन आप लोग अच्छा ज्यादा अच्छा करने के लिए आप लोग कॉटन का यूज करना, ठीक है। चलो फिर ये हो गया। आप लोग बनाने का तरीका अगर चाहिए आप लोग को तो आप लोग मेरे वीडियोस में देख सकते हो। फिर देखो आप लोगों ने मैंने इसको फैलाने के लिए ऐसा और इवन करने के लिए, स्प्रेड करने के लिए मैंने ऐसा किया है। देखो अगर ऐसे इसको पूरा करोगे तो कुछ ऐसा आप लोग को दिखेगा। देखिए पूरा करना तो एकदम ऐसा दिखेगा। हाँ अब आप लोग देखना है, देखो इधर एकदम हल, मैंने ज्यादा डार्क कर रखा है, इधर हल्का कर रखा है, इधर से शेडो आ रहा है जिसकी वजह से ये डार्क दिख रहा है। ओके, तो आप लोग को ऐसे ही करना है, कॉटन लेना है, हल्का हल्का इसमें ऐसे ऐसे रब करना है, सॉरी पेंसिल लेके ऐसे ऐसे करना है और फिर कॉटन से ऐसे इवन कर देना है। देखो ऐसे इवन कर देना है। तो एकदम ये जो आप करोगे ना अपने ड्राइंग में बिल्कुल ऐसा ही दिखेगा। तो सो प्लीज आप लोग कॉटन ले जाना मत भूलना, कॉटन तो जरूर से जरूर अपने बैग में रख लेना। Cotton is the most important for shading, okay. तो आप लोगों ने देख लिया ये आम का कैसे करते थे। अब आम रही पत्तियों की बात को कैसे करना है, तो पत्तियों में आप लोग देखो नॉर्मली बनाना है आप लोग को, इसमें मतलब जरूरी नहीं है कॉटन का यूज़ करो, कर भी सकते हो जैसी मर्जी आपकी। लेकिन मैंने देखो क्या कर रखा है, मैंने ऐसे जो लाइनिंग बनते हैं ना बीच में ऐसे ऐसे नफ्स टाइप्स के, मैंने उसमें भर रखा है बस पेंसिल को थोड़ा थोड़ा डार्क करके। और जो ऐसे वाली लाइन्स बनती हैं, मतलब ऐसे वाली ऐसे लाइन्स आती है ना, मैंने उसमें ऐसे भर रखा है, ऐसे वाली लाइन्स में, मतलब ऐसे वाली लाइन्स में भर रखा है और ऐसे वाली लाइंस में देखो आप देख सकते हो ये वाली लाइंस और ये वाली लाइंस में, ठीक। और इसमें बस हल्का हल्का ऐसे ऐसे देना है, देखो मैंने वैसा ही कर रखा है और कुछ नहीं किया। और पेंसिल से क्या किया, इसको डार्क आउटलाइनिंग कर दिया। तो आप लोग सिक्स, सॉरी टेन बी या सिक्स बी पेंसिल लेके जाना, आउटलाइनिंग में आपको काम आएगा, ठीक है। तो ये पेंसिल ले जाना और दूसरा चीज़ क्या है, आप लोग कॉटन जरूर लेके जाना है।
सो, ये था shading करने का कुछ important टिप्स जो मुझे पता था, मैंने आपको बता दिया। वेल, मैं अपने वीडियोस में आपको दिखाते रहती हूँ कि shading करना कैसे और shading होता है कैसे। सो, वहाँ पे जाइए, वहाँ पे और अच्छे से आपको पता चल जाएगा। सो thanks for watching. अगर मेरा वर्क आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सो, धन्यवाद। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। alekhan को कैसे बनाना है, alekhan में क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि मेरे लिए मेरे पास alekhan और shading दोनों के लिए रिक्वेस्ट आया था, इसलिए मैंने अभी shading का बता दिया। alekhan के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, see you later.